जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को शीतला अष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। इसे बासोड़ा के नाम से भी जानते हैं। शीतला अष्टमी होली के आठ दिन बाद मनाई जाती है। इस दिन माता शीतला जी की विधि विधान से पूजा की जाती है। इस दिन माँ शीतला को बासी भोजन का भोग लगाया जाता है। लोग एक दिन पहले ही यानी शीतला सप्तमी के दिन माता के लिए भोग तैयार करते हैं और दूसरे दिन यानी अष्टमी को माता शीतला को भोग चढ़ाया जाता है। आपको बता दें कि शीतला अष्टमी का व्रत महिलाएं अपने बच्चों की दीर्घायु के लिए रखती हैं। माना जाता है कि शीतला अष्टमी का व्रत रखने से परिवार के सदस्यों को किसी प्रकार का रोग नहीं लगता। इस दिन व्रत रखने और शीतला माता की पूजा करने से परिवार के सदस्य सेहतमंद रहते हैं। माना जाता है कि शीतला माता को बासी भोजन काफ़ी प्रिय होता है। ऐसे में इस दिन माता शीतला को प्रसन्न करने के लिए बासी और ठंडे भोजन का भोग लगाते हैं। दोस्तों, शीतला माता की पूजा के लिए भोजन एक दिन पहले ही बनाकर रखा जाता है। आप शीतला सप्तमी के दिन शीतलता प्रदान करने वाले भोजन जैसे दाल, चावल, बाजरा, दही, हरी सब्जी, पूड़ी या हलवा आदि व्यंजन बनाए जाते हैं और फिर अगले दिन शीतला अष्टमी के दिन शीतला माता के मंदिर जाकर पूजा की जाती है और माता को भोग लगाया जाता है और फिर इसी भोजन को परिवार के सभी सदस्य ग्रहण करते हैं। आपको बता दें कि इस दिन कुछ कार्य हैं जिन्हें नहीं करने चाहिए, जैसे इस दिन स्वयं या घर का कोई भी सदस्य गरम-गरम भोजन ना करे। इस दिन घर में चूल्हा ना जलाएं। इस दिन किसी भी प्रकार की अग्नि प्रज्वलित नहीं करनी चाहिए। पूजा में भी दीपक, हवन आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इस दिन माता को ठंडा दीपक ही अर्पित किया जाता है। इसके अलावा एक बात का ध्यान रखें कि माता के भोग में आप तीखा, मिर्च, खटाई और नमक का इस्तेमाल ना करें और ना ही इस दिन प्याज लहसुन से बना हुआ भोजन माता को भोग लगाएं। दोस्तों, जब भी आप शीतला माता का भोग तैयार करें तो सूर्यास्त के बाद करें या रात में करें। आप सूर्य भगवान के रहते माता का भोग तैयार ना करें। इसके अलावा इस दिन भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए।
दोस्तों, शीतला अष्टमी के दिन आप प्रातःकाल उठकर शीतल जल से स्नान करें। इस दिन गर्म पानी से स्नान नहीं करना चाहिए। इसके बाद आप नारंगी रंग के वस्त्र धारण करें। फिर आप पूजा के लिए दो थालियां तैयार करें। एक थाली में दही, रोटी, पुआ, बाजरा, नमक पारे, मटरी, मीठे चावल या पूड़ी व हलवा आदि रखें और दूसरी थाली में एक आटे का दीपक, रोली, वस्त्र, अक्षत, सिक्का, मेहंदी आदि पूजन की सामग्री रखें। साथ ही ठंडे पानी का भरा एक लोटा भी रखें। इसके बाद आप SheetalaMata की पूजा करें और उन्हें ठंडा दीपक ही अर्पित करें और थाली में रखा भोग चढ़ाएं। इसके बाद इस दिन आप नीम के पेड़ पे जल अवश्य चढ़ाएं। फिर माता शीतला की व्रत कथा सुनें। इस तरह से आप SheetalaMata की पूजा करें। चलिए अब हम जानते हैं कि साल 2022 में शीतला अष्टमी का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो आपको बता दें कि इस साल शीतला अष्टमी 25 मार्च 2022 दिन शुक्रवार को मनाई जा रही है और अष्टमी तिथि की शुरुआत 25 मार्च 2022 की प्रातःकाल बारह बजकर नौ मिनट पर होगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 25 मार्च 2022 की रात को दस बजकर चार मिनट पर हो जाएगी। और शीतला अष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर बीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि बारह घंटा पंद्रह मिनट की रहेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।